Welcome back guys, आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि ए केयर किट को यूज़ करने के बाद urine pregnancy test कितने दिनों के बाद करना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video को बिना किसी देरी के। तो गाइस देखिए, इस किट में जो आप लोगों ने प्रेगनेंसी ख़त्म करने के लिए जो किट उपयोग की है, इस किट में पाँच गोलियां होती हैं। जिस भी तारीख को आप लोगों ने इस किट की पहली गोली को उपयोग किया है, लिया है और मेरे बताए गए मेथड से यूज़ किया है, जो कि मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं, तो मेरे बताए गए मेथड से अगर आप लोग इस किट को उपयोग करते हैं, पहली गोली को अगर आप लोगों ने किसी भी मंथ की पहली तारीख को लिया है, तो आपको urine pregnancy test दसवें दिन पर कर लेना चाहिए। मेरे बताए गए मेथड से ज़्यादातर केसेस में जो urine pregnancy test है वो दसवें दिन नेगेटिव आ जाता है, या आपको हो सकता है कि दसवें दिन पर बहुत ही हल्की लाइन देखने को मिल रही हो। मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया था कि जब आप लोग इस किट को उपयोग करेंगे तो जो ब्लीडिंग है वो सात से बारह दिन तक होती है और बारहवें दिन पर ब्लीडिंग पूरी तरह से स्टॉप हो जानी चाहिए। तो दसवें दिन अगर आपको थोड़ी बहुत ही ब्लीडिंग हो भी रही है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ब्लीडिंग के समय आप लोग प्रेगनेंसी की जांच कर सकते हैं। तो अगर आपको pregnancy test card में हल्की लाइन दिखाई दे रही है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। पाँच दिन के बाद आपको दोबारा से urine pregnancy test करके देख लेना चाहिए, ठीक है। ऐसी कंडीशन में आपका जो urine pregnancy test है वो कम्प्लीटली नेगेटिव आ जाता है। अब देखिए, कुछ व्यूअर्स ऐसे होंगे जिन्होंने मेरे बताए गए मेथड से इस किट को उपयोग नहीं किया है। हो सकता है कि आपकी इस किट को लेते समय जो टाइमिंग है वो अलग हो, या हो सकता है कि तरीका अलग हो, आपने video को ना देखा हो। तो ऐसी सिचुएशन में जो ये पांच गोलियां हैं, इसमें से जो पहली गोली जिस तारीख को आप लोगों ने ली थी उस तारीख से आपको दिन काउंट करने हैं और प्रेगनेंसी की जांच आपको अठारहवें दिन के आसपास करनी चाहिए, ठीक है। अगर आपका urine pregnancy test हल्का पॉजिटिव आता है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि urine pregnancy test इक्कीस दिनों तक पॉजिटिव आ सकता है। क्योंकि ये जो टेस्ट कार्ड हैं, ये test card pregnancy hormone beta HCG को डिटेक्ट करते हैं और महिला की बॉडी में जो बीटा एचसीजी हार्मोन है, मतलब ये जो प्रेगनेंसी हार्मोन है, ये इक्कीस दिनों तक रह सकता है। अगर ज़्यादा दिनों की प्रेगनेंसी होती है या फिर आपने अगर मेरे बताए गए मेथड से इस किट को उपयोग नहीं किया है या किसी भी अलग वजह से ये कारण हो सकता है। तो इक्कीस दिन तक आपको वेट करना है। इक्कीस दिन पर आप लोग अगर urine pregnancy test करेंगे और अगर आपकी प्रेगनेंसी क्लियर होगी तो आपका urine pregnancy test negative आ जाएगा। लेकिन इक्कीस दिन के बाद भी अगर pregnancy test positive आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपकी प्रेगनेंसी क्लियर नहीं हुई है और ऐसी सिचुएशन में आपको आपके डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। तो आशा करता हूँ इस video में दी गई जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल और बेनिफिट रही होगी। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video में एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thanks for watching this video.